हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू चैनल लॉजिक कॉम्पूर इंस्ट्यूट वर हमारे चैनल सब्सक्राइब किजिए लेक्टेस्ट व्योज देखने की लिए तो दोस्तो इस चेक्षिन में हम देखते हैं इवोलूशन ऑफ पी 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 लेंगवेज का इवोलूशन कैसे हुआ त तो देखिए इन इयर 1994 पी पी का फर्स्ट वर्जन पी एएपी 1.0 वाच क्रिएटेड बाय रसमस लेड़ॉट इन 1994 में पी पी का फर्स्ट वर्जन क्रियेट किया रसमस लेड़ॉट इस साइंटिस्ट ने यहां पर देखिए इमेज में आपको जो विर्थी दिख रहा है वो रसमस लेड़ॉट इन पी पी एपी 1.0 इस लेंगवेज का फर्स्ट वर्जन क्रियेट किया बात में दिखिए इन इयर 1995 वी रिलीज पी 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 2.0 तो दे जनरल पब्लिक इन 1995 इन 1995 में पी एपी का जो जो चेकंड वर्जन है पी पी 2.0 वो जनरल पब्लिक के लिए 1995 मे रिलीज किया जो कि आम युक्ति यूज कर सकता है तो दिखिए बार में क्या हुआ पी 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 श्टार्टेड आउट एज एज सेट ओप सिम्पल तूल्स कोड़ेड इन दे सी लैंगवेज तो रिप्लिक दार्समस वाज उजिग ऑन हिस परस्टनल होमपेज तो दिखि परस्टनल होमपेज नाम की उसकी वेबसेड थी तो इस तरह से परस्टनल होमपेज नाम की उसकी वेबसेड थी जिसका चौट परम होता है पी एचपी तो इस तरह से उसने उसे इंप्लिमेंट किया यहां पर दिखिए उसका नेक्स्ट वर्जन इन इयन 1998 पी इच्पी ओनली स्टर्ट गेनिग पॉप्लिर्टी विथ वेब डेवलोपर शीन 1998 से PHP पॉपिलर हो गया, वेव डेवलपर में, यहने 1998 से जो मार्केट में डेवलपर से ज्यादते डेवलपर ने PHP लैंग्विज का ही यूज किया, दिखिये बाद में, यह जूज 1998, वो मॉल डेवलपर जीव शुरास्की और Andie Gutmans, रिरोड मोस्त अप्प आन अउच मार्श मस्त रिलीज भी प्लीज किया, दिखिये इस दो स्थिक्श सहिए से रसमस ने किया किया, प्लीज किया, प्लीज किया, दिखिये, बाद अध यूज किया, प्लीज किया अल्रेडी अमास 10s of 1000s of developers and being used on 100s of 1000s of websites दिखिये 1998 में जो जितने developers है 1000s of developers उन्होंने PHP language का यूज करना शुरू कर दिया दिखिये बार में May 2000s for the next version of PHP जिव और एंडी जिव और एंडी जिव और एंडी ने PHP बार में फिर से लिखनी की शुरूरत की उन्होंने रिराइट करनी की शुरूरत की और उसको नाम दिया जेंड इंजीन the new version of PHP is PHP 4.0 was launched in May 2000s और May 2000s में क्या-क्या PHP 4.0 का लांच कर दिया दिखिये प्यस्प 4.0 जो है और रिराइट की हुई PHP language है बार में दिखिये बार में जो May 2000s this version PHP 4.0 included इसमें क्या-क्या आता है कौन-कौन सी feature उसमें add कर दिये rewrite करने के दर में दिखिये session handling features, output buffering, reach your core language and support for a wider variety of web server platforms तो यहाँ पर उन्होंने session handling features आड़ कर दिया, output buffering और wider variety of web server platforms वहाँ पर उन्होंने क्या-क्या-क्याइए features में add कर दिये और में दिखिये जुले 2004 अल्दो PHP 4 was a marked improvement over version 3.0, it still suffered from a relatively poor object oriented programming implementations यहाँ पर दिखिये PHP language में जो concept थे वो object oriented programming के थे मगर वो पूर थे पूर object oriented programming language के features थे यहाँ पर दिखिये वो minimize करके वहाँ पर कुछ नए feature उन्होंने add कर दिये दिखिये PHP 5.0 release in July 2004, address this issue with private and protected class members, final, private, protected and static methods, track classes, interfaces and constructor and destructor syntax तो यह feature उने क्या किये PHP 5.0 इस version में add कर दिये तो यह जो features है वो object oriented programming के feature है और इस feature के add करने के बाद PHP 5.0 a true object oriented programming language होगे यह पर दिखिये बाद में March 2010, when the developer started to use PHP 5.0 for the development of applications it was realized that PHP 5.0 had unsufficient support for unique code encoding देखिये यह यह पर PHP language का development में यूज होने के बाद यह realize हो गया है कि PHP जो है वो unique code encoding को unsufficient है देखिये तो देखिये तो उसको add करके new versions launch किया March 2010 में PHP version 4.6.0 was released with non unicode features तो बाद में दिखिये यह 2016 और 17 में new latest version जो है PHP 7.0 पोर रिलीस हो गया है during the period of 2016 and 2017 the PHP underwent major changes and the update was released as PHP 7.0 तो देखिये PHP 7.0 में major changes हो गये और new version जो है जो कि अभी market में use कर रहे है PHP 7.0 रिलीस हो गया है तो देखिये इस तरह से PHP language का क्या हो गया है evolution हो गया है उसकी इस तरह से history है तो देखिये अमारे channel देखते रहे हैं और thank you for watching and subscribe our channel logic competition for more interesting videos